दोस्तों, आप Electronics में रिपेयर करते हो या हॉबीस्टिक हो, आपको जो एक चीज़ के बारे में जानना ज़रूरी है वो है Arduino. ये आपका टाइम बचाता है, आपका सर्किट को सिंपल करता है और एक बात मैं बोलूँ तो हर एक काम कर सकता है ये। ये वीडियो इसके बारे में एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, तो अंत तक बने रहिए, आपको कुछ ना कुछ नया अवश्य सीखने को मिलेगा। दोस्तों, Arduino एक Microcontroller है। Microcontroller मतलब एक कंप्यूटर जो एक चिप में फिट हो जाए। ऑब्वियसली ये एक कंप्यूटर की तरह पावरफुल नहीं होता, बट कंप्यूटर की तरह काम करता है। इसके अंदर खुद का CPU, RAM, memory, input output pins, communication protocols और सबसे इंटरेस्टिंग आप इसको programming कर सकते हो अपने हिसाब से काम करने के लिए। आजकल एमसीयू या Microcontroller का प्राइस बहुत कम हो गया, ये हर जगह पर यूज़ होता है, इसलिए आज हम लोग सीखने के लिए सबसे सिंपल एमसीयू Arduino के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, Arduino एक कंपनी का नाम है। ये कंपनी एमसीयू को लेकर बोर्ड में सोल्डर करके देता है, जिससे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। Arduino का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले बोर्ड है Arduino यूनो, Arduino नैनो और इस दोनों में ही एटमेगा three two eight P M C U इस्तेमाल होता है। और इस बोर्ड में एमसीयू को क्लॉक पल्स देने के लिए क्रिस्टल होता है 16 मेगाहर्ट्ज का और एक छोटा एमसीयू होता है, इसके लिए भी क्रिस्टल होता है, इसका काम मैं आगे एक्सप्लेन करता हूँ। और एक वोल्टेज रेगुलेटर होता है जो 7 से 20 वोल्ट को 5 वोल्ट में कन्वर्ट करता है। मेरे बोर्ड में ये ख़राब हो चुका है, इस पोर्ट से ये इनपुट लेता है 12 वोल्ट या 20 वोल्ट जो भी हो और इससे कन्वर्ट करके 5 वोल्ट देता है। और एक फ्यूज़ भी है, ऐसे आप बी इन पिन से भी हाई वोल्टेज दे सकते हो और यहाँ से 5 वोल्ट मिलता है और इससे ही आईसी कनेक्टेड रहता है और 3.3 वोल्ट बस आउटपुट में ही देता है, इसके लिए ये आईसी है। तो ये पावर सेक्शन है और मेन एमसीयू को programming करने के लिए ये सेकेंडरी एमसीयू का सेक्शन है। एमसीयू को रीसेट करने के लिए ये बटन इस्तेमाल होता है और इसके पीछे कुछ नहीं है, बस ब्रांडिंग ही है। बाकी कुछ एलईडी है टी एक्स आर एक्स और ये एलईडी पिन 13 के साथ कनेक्टेड होता है और T X R X LED T X R X pin के साथ कनेक्टेड होता है। जब हम लोग कंप्यूटर या फिर मोबाइल के साथ कनेक्ट करके programming कोड को अपलोड करते हैं तब ये दो एलईडी ग्लो करता है। और Arduino नैनो भी सेम ही है, इसमें भी वोल्टेज रेगुलेटर आईसी है जिससे आप ज़्यादा वोल्टेज दे सकते हो। ये क्रिस्टल और चार एलईडी है, T X R X power LED और ये एलईडी 13 नंग पिन के साथ कनेक्टेड होता है। नैनो बोर्ड का फ़ायदा ये है कि ये ब्रेड बोर्ड के साथ काम करता है, जो कि आर एन डी के लिए बहुत अच्छा होता है। इस बोर्ड की अच्छी बात यह है कि मोबाइल से भी इस बोर्ड को प्रोग्राम किया जा सकता है। प्ले स्टोर में Arduino IDE नाम का एप्लीकेशन मिलता है जिससे आप इसको ओटीजी की मदद से प्रोग्राम कर सकते हो और पीसी में तो इसके लिए Software है ही। Arduino बोर्ड को programming करने के लिए हम लोग C plus plus programming language को इस्तेमाल करते हैं। प्योर सी प्लस प्लस नहीं, Arduino कंपनी coding को सिंपल करने के लिए अपने हिसाब से मॉडिफाई किया। थोड़ा सा ओवरव्यू लेते हैं। इसमें दो सेक्शन होता है। पहले सेक्शन में जो कोड लिखा होता है वो एक बार चलता है और दूसरे में जो कोड लिखा होता है वो लूप में चलता है बार बार। एग्जाम्पल के लिए ये लाइन बिल्ट इन एलईडी जो 13 नंबर के साथ कनेक्टेड है उस पिन को आउटपुट मोड में सेट करता है, जो कि एक बार ही रन होगा। उसके बाद लूप सेक्शन में ये लाइन एलईडी को ऑन करेगा और इससे 100 मिली सेकेंड तक एलईडी ऑन होकर रहेगा और इस लाइन से एलईडी लो होगा, उसके बाद फिर से 100 मिली सेकेंड तक होल्ड करके रहेगा, उसके बाद फिर से ये लूप चलता रहेगा।
ये कोड एक्चुअल बोर्ड में इस तरह से काम करता है जिससे आप देख सकते हो ये एलईडी ऑन ऑफ हो रहा है। वैसे आप जितना चाहते हो कॉम्प्लेक्स कोड लिख सकते हो। इसके अंदर 32 केबी का फ्लैश स्टोरेज होता है कोड को स्टोर करने के लिए, 2 केबी का रैम भी होता है। दोस्तों आप पिन्स के बारे में जान लेते हैं। इस बोर्ड में ये सब डिजिटल पिन है, जीरो से थर्टीन तक फोर्टीन पिन है। यहाँ पर ए जीरो से ए फाइव तक सिक्स एनालॉग पिन है जो एनालॉग सिग्नल को रीड करने के लिए काम में आता है। और ये पावर सेक्शन है, इसके बारे में पहले ही बात कर चुके हैं। आप अगर डिजिटल पिन को देखते हो, ये सिंबल जिस जिस पिन में है वो सब pin P W F output दे सकता है। ये क्या होता है आगे बात करेंगे हम लोग। दोस्तों ये डिजिटल पिन इनपुट भी ले सकता है और एज आउटपुट पिन भी काम कर सकता है। करंट ज़्यादा नहीं दे सकता, फाइव से टेन मिली एम्पेयर तक मैक्सिमम दे सकता है। और इनपुट मोड के लिए इंटरनल पुल अप रेसिस्टर है, इसको आप Software की मदद से एनेबल कर सकते हो। Arduino का एनालॉग पिन 10 बिट का होता है, इसका मतलब इसका रेजोल्यूशन 1024 तक है। एग्जाम्पल के लिए 0 से 5 वोल्ट को आप 1024 टुकड़ों में मैप कर सकते हो। ये 5 वोल्ट का अपर लिमिट आप चेंज भी कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए 1.1 वोल्ट का इंटरनल रेफरेंस वोल्टेज आप यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा इस पिन से आप एक्सटर्नल रेफरेंस वोल्टेज भी देख सकते हो, बट ध्यान रहे कि 5 वोल्ट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर पीडब्ल्यूएम सिग्नल की बात करें तो ये पिन्स को ऑन ऑफ करके पीडब्ल्यूएम सिग्नल जनरेट कर सकता है। जैसे इस सिग्नल का ड्यूटी साइकिल 50% है, इसका ऑन टाइम एमसीयू चेंज कर सकता है अपने हिसाब से, जैसे आप कोड लिखोगे। ये सिग्नल जनरली 490 हर्ट्ज का होता है। जैसे एनी ट्रिपल फाइव में ड्यूटी साइकिल चेंज करके मोटर का स्पीड कंट्रोल कर सकते हो, वैसे ही आप इसमें कोड अपलोड करके मोटर की स्पीड कंट्रोल कर सकते हो। ऑब्वियसली Transistors यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि इसका पिन हाई एम्पेयर नहीं दे सकता। एलईडी कनेक्ट करके इसको आप अच्छे से देख सकते हो। अच्छी बात यह है कि आप जैसे चाहो अपने हिसाब से इसको कंट्रोल कर सकते हो। दोस्तों एमसीयू का सबसे यूजफुल चीज़ है कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल्स। इसके मदद से ये बहुत सारे अदर मॉड्यूल के साथ कम्युनिकेशन कर सकता है या फिर और एक एमसीयू के साथ ये बात कर सकता है। एमसीयू तीन प्रोटोकॉल इस्तेमाल करता है, I two C, UART and S P I. A four and A five से आई टू सी प्रोटोकॉल काम करता है। ये पिन की मदद से आप एस पी आई प्रोटोकॉल को काम में ले सकते हो और ये दो पिन से यूआर्ट प्रोटोकॉल को इस्तेमाल कर सकते हो। यूआर्ट में डाटा ट्रांसफ़र के लिए T X and data receive के लिए आर एक्स पिन होता है। एक्चुअली यूआर्ट प्रोटोकॉल को ही इस्तेमाल करके ये एमसीयू बड़ा एमसीयू को प्रोग्राम करते हैं। दोस्तों एटमेगा three two eight P MCU directly USB से बात नहीं कर सकता, इसीलिए मेन एमसीयू सेकेंड एमसीयू से यूआर्ट प्रोटोकॉल से कनेक्टेड रहता है और सेकेंड एमसीयू यूएसबी से कनेक्टेड रहता है। दोस्तों अभी के वक्त सेम प्राइस रेंज में Arduino से ज़्यादा पावरफुल और ज़्यादा मेमोरी का एमसीयू मार्केट में है, जैसे पाई पिको या फिर node MCU like E S P thirty two and E S P eighty two sixty six. But Arduino सीखने के लिए सबसे सिंपल एमसीयू है। दोस्तों Arduino इतना पावरफुल तो है जिससे आप अदर मॉड्यूल्स को कनेक्ट करके होम automation सिस्टम बना सकते हो। अगर आप होम automation सिस्टम के बारे में वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट में ज़रूर बताएं। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में बताइए, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।